नमस्कार आपका स्वागते राजनामा टीवी पे मैं पुखनम आपके साथ बोरू मुके मंद्री दिगविजैसी ने कहा इवियम हटाकर पियम मोदी आपने मत पत्र से चुनाव कराया तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप प्रदानमंत्री नहीं बनोगे इवियम ही इनका सबसे बड़ा हतियार है इनको पता है इवियम से ही सत्ता है दिगविजैसी मंगलवार को शिवपूरी दोरे पर थे यहां राहुल गांदी की निया यात्रा की तैयारी को लेकर कारकरताओं से मिलने पहुचे शाम को प्रेस कांफरेंस में उन से जब पूछा गया कि लोकसबा चुनाव में कांगरेस की सीट कितनी आएंगी इस पर उन्होंने कहा अगर पीम नरिन मोदी में साहस है, हिम्मत है तो जन्मत के अधार के लिए पैलेट पेपर से चुनाव कराकर देख ले उन्हें पता लग जाएगा कितनी सीटें आएंगी, मैं उन्हें चुनोती देता हूँ आयोद्या राम मंदिर को लेकर दिगविजेसी ने कहा भाशपा कहती है पांसु साल बाद राम लला को लाए हैं जब इतने साल बाद राम को ला सकते हो तो देश के करोड़ों रूपे लूट कर भागे नीरव मोदी और विजे मालिया को वापस क्यों नहीं ला पा रहे राम मंदिर का मुद्दा था ही नहीं राम मंदिर मुद्दा 1984 में बना जब भाशपा के चुनाओं में दो सदस्य रह गए थे तब से अब तक हिंदू मुस्लिम को लड़वा रहे हैं इनका मुक्योद देश राम मंदिर को बनाना नहीं मस्जिद को गिराना था जिस मस्जिद को गिराकर भाशपा देश में नफरत फिराने का काम कर रही थी वहां मंदिर का रिर्मान नहीं हुआ जुस्तान कॉंग्रेस के शासन में स्वीकरत्र किया गया था मंदिर वहीं बना है दिगविजाय सी ने कारकरताओं से कहा या देश सबी कहे हिंदू मुस्लिम एक न होते तो देश को आजादी नहीं मिल सकती थी आजादी की लड़ाई के वक्त अगर सिद्निया जहासी की महारानी लक्ष्मी बाई का साथ दे देते तो 1857 में अंगरिज देश से बाहर हो जाते अंगरिज समच चुके थे कि देश में विटेश हुकुमत चलाने के लिए हिंदू और मुसल्मानों को बाटना होगा इसके बाद अंगरिजों ने मुसल्मानों के लिए मुसलिम लीक और जमाते इसलामिक बनाई हिंदूों के लिए आर एसेस और हिंदू महासबा बनाई इन चारों संगठनों में आजादी के लड़ाई में भागना लेते हुए विटेश हुकुमत का साथ दिया था यहीं अधनामा टीवी के साथ धन्यवाद